उत्तराखंड सरकार दो नए कानून लाने की तैयारी में दिखाई दे रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये दो कानून आखिर कौन से हैं। बताएँगे आपको क्या है पूरी खबर विस्तार से। नमस्कार, आप देख रहे हैं the Newswala network. मैं हूँ आपके साथ आकांक्षा सिंह। सबसे पहले बात करते हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून की, जिसको उत्तराखंड के पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश ने पास कर दिया है। अब सबकी नज़रें टिकी हुई हैं उत्तराखंड पर, क्योंकि उत्तराखंड भी बीजेपी शासित प्रदेश है, तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में, आम जनता के मन में सवाल तो आ रहा है कि क्या उत्तराखंड सरकार भी उनके राज्य में जनसंख्या नियंत्रण कानून को लाने वाली है। दूसरा जो कानून है जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है भू कानून। भू कानून को लेकर उत्तराखंड में बहुत सारे युवाओं ने प्रदर्शन किया है, मांग की है और अब जब सरकार से मांग की गई है तो सरकार उसको पूरा करने पर भी विचार कर रही है। दरअसल इसकी जानकारी दी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। पुष्कर सिंह धामी ने बयान देते हुए बताया कि उत्तराखंड सरकार इन दोनों कानूनों को लाने के लिए एक कमेटी का जल्द ही गठन करेगी। कमेटी दोनों कानूनों को किस तरीके से बनाया जाएगा, किस तरीके से पेश किया जाएगा, इसकी रिपोर्ट बनाकर, एक योजना बनाकर विधानसभा को सौंपेगी और उसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर सरकार इन दोनों कानूनों को लाने की इतनी जल्दी में क्यों है। दरअसल देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के साथ आरएसएस के बड़े नेताओं और बीजेपी के national general secretary BL Santhosh की मुलाकात हुई। इस मुलाकात के बाद कहीं ना कहीं उत्तराखंड सरकार पे इन दो कानूनों को लाने का प्रेशर साफ तौर पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगले साल 2022 में उत्तराखंड में विधानसभा के चुनाव है, तो इस समय सरकार लोगों की मांगों को अनदेखा नहीं कर सकती, नकार नहीं सकती, क्योंकि इससे वोट खोने का भी खतरा कहीं ना कहीं हो सकता है। दर और साथ ही साथ ये दोनों कानून कहीं ना कहीं राज्य के हित में हैं, तो लोग भी इसका स्वागत ही करेंगे, ऐसी सरकार को उम्मीद है। ये थी हमारी अभी की बड़ी खबर उत्तराखंड राज्य से। अब जाते-जाते आप सभी दर्शकों के लिए एक सवाल, क्या उत्तराखंड जैसे छोटे से राज्य में जनसंख्या नियंत्रण कानून की आवश्यकता है या फिर नहीं है? आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the Newswala network. धन्यवाद, शुक्रिया।